बोलिये श्रीहर विष्णु भगवान की जय, श्रीलक्षमी माता की जय, जेश्ट शुकल निर्जला एकाच्छी वरत कता भीमसेन व्यास जी से कहने लगे कि हे पिता महा, ब्राता युदिष्टर, माता कुंती, द्रॉपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव, आदी सब एकाच्छी का वरत करने को कहते हैं परंतु महाराज मैं उनसे कहता हूँ कि भाई मैं विदिवत भगवान की पूजा आदी तो कर सकता हूँ, दान भी दे सकता हूँ, परंतु भोजन के बिना नहीं रह सकता इस पर व्याज जी कहने लगे, हे भीम सेन, यदि तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो, तो प्रतिमास की दोनों एकाच्छीों को अन्न मत खाया करो भीम कहने लगे, हे पतामह, मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भूख सहन नहीं कर सकता यदि वर्ष भर में कोई एक ही व्रत हो, तो वह मैं रख सकता हूँ, क्योंकि मेरे पेट में व्रिक नाम वाली अगनी है, सो मैं भोजन के बिना नहीं रह सकता भोजन करने से वह शांत रहती है, इसलिए पूरा ववास, तो क्या, एक समय भी बिना भोजन के लिए, बिना भोजन किये रहना कटन है अधा आप मुझको कोई ऐसा व्रत बताईए, जो वर्ष में केवल एक बार ही करना पड़े, और मुझको स्वर्ग की प्राप्ती हो जाए श्रीव्यास जी कहने लगे, ये पुत्र बड़े बड़े रिशियों ने अनेक शास्त्र आदिब बनाए हैं, जिन से बिना धन के थोड़े परिश्रम से ही स्वर्ग की प्राप्ती हो सकती है इसी प्रकाश शास्त्रों में दोनों पक्षों की एकाच्छी का वरत मुक्ती के लिए लिए लिखा है श्रीव्यास जी के वचन सुनकर भीम सेन नरक में जाने के भैसे बहभीत हो गए और कांप कर कहने लगे कि अब क्या करूँ मास में दो वरत तो मैं कर नहीं सकता हाँ वर्ष में एक वरत करने का प्रतने वर्ष कर सकता हूँ अधा वर्ष में एक दिन वरत करने से यदि मेरी मुक्ती हो जाए तो ऐसा कोई वरत वत लाईए यह सुनकर व्यास जी कहने लगे कि वुरिश और मितुन की संक्रांती के बीच जेश्ट के शुकलबक्ष की जो एकाच्षी आती है उस एकाच्षी का नाम निर्जिला है। तुम उस एकाच्षी का वृत करो। इस एकाच्छी के वरत में स्नान और आच्मन के सिवा जल वर्जित है। आच्मन में छे माश्य जल से अधिक नहीं होना चाहिए। अन्यत्या वह मद्दिपान के सुद्रिश हो जाता है। इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए। क्योंकि भोजन करने से वरत नश्ट हो जाता है यदि एकाच्छी को सूरियोदे से लेकर द्वाच्छी को सूरियोदे तक जल ग्रहन ना करें तो उससे सारी एकाच्छी के वरत का फल प्राप्त होता है द्वाच्छी को सूरियोदे से पहले उटकर स्नानादी करके ब्रहमनों को दानादी देना चाहिए इसके पश्चाद, भूके और सत्पात्र ब्रहमन को भोजन करा कर फिर आम भी भोजन कर लेना चाहिए इसका फल एक वर्ष की संबून एकाच्छियों के फल के बराबर होता है व्याज जी कहने लगे कि हे भीम सेन यह मुझको स्वैम भगवान ने बतलाया है इस एकाच्छि का पुर्णे समस्त तीतों और दानों से भी अधिक है केवल एक दिन मनुश्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है जो मनुश्य निर्जल एकाच्छि का वर्ष करते हैं उनको मृत्यू के समय यम दूत आकर नहीं गहरते वरन भगवान के पार्षद उसको पुष्पक विमान में बिठाकर स्वर्ख को ले जाते हैं अतास संसार में सबसे श्रेष्ट निर्जल एकाच्छि का वर्ष है इसलिए यतन के साथ इस वर्ष को करना चाहिए उस दिन ओम नमो भगवते वासु देवाई इस मंत्र को चारण करना चाहिए और गौ का धहन भी करना चाहिए इस प्रकार व्यास जी के अग्यानुसार भीम सेन ने इस वर्ष को किया इसलिए इस एकाच्छि को भीम सेनी या पांडव एकाच्छि भी कहते हैं निर्जला वरत करने से प्रतम भगवान का पूजन करके यह प्रातना करें कि हे भगवन आज मैं शुरधा पूरवक निर्जला वरत रखकर दूसरे दिन भोजन करूँगा अता आपकी कृपा से मेरे सब पापनेश्ट हो जाएं इस दिन जल से भरा हुआ एक घड़ा वसर से ढखकर सोन सहित दान करना चाहिए जो मनुश्य इस वरत को करते हैं उनको करोड़ पल सोने के दान का फल मिलता है और जो इस दिन यग्यादिक करते हैं उनका फल तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता इस अकाच्षी के वरत से मनुश्य विष्णू लोग को प्राप्त होता है जो मनुश्य इस दिन अन खाते हैं वे चांडाल के समान हैं वे अंत में नरक में जाते हैं जिनों ने निर्जला अकाच्षी का वरत किया है वे चाहे ब्रह्म हत्यारे हों मद्देपान करते हों चोरी करते हों या गुरू के साथ द्वेश करने वाले हों मगर इस व्रत के करने से सब स्वर्ग में जाते हैं एक उंती पुत्र जो पुरुष यास्तुरी शृद्धापुर्व के स्वरत को करते हैं उनको निमनिलिकित कर्म करने चाहिए प्रतम भगवान का पूजन, फिर गौदान, प्रामण को मिष्टान वदक्षिना देनी चाहिए तदा जल से भरे कलश का दान अवश्य करना चाहिए निजला के दिन अन, वस्र, पात्र, उपानह, अरताज्यूती, आदी का दान भी करना चाहिए जो मनुष्य भक्ती बुर्व किस कदा को पढ़ते या सुनते हैं, उनको निश्चे ही स्वर्ग की प्राप्ती होती है बोलिया श्री हरी विष्णु बगवान की जय, श्री लक्ष्मी माता की जय बोलो नारायन, नारायन, बज्मन नारायन, नारायन, लक्ष्मी नारायन, नारायन, सत्य नारायन, नारायन, बज्मन नारायन, नारायन, लक्ष्मी नारायन, नारायन, नारायन